दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके अपने YouTube channel NAGIYA'S LEARNING ADDA पर। दोस्तों, एक बहुत बड़ी खुशखबरी है कि जो लोग अभ्यर्थी हरियाणा से रिलेटेड हैं और पीजीटी की तैयारी करना चाहते हैं इंग्लिश के लिए, शिक्षक भर्ती हरियाणा के लिए नई विज्ञप्ति आई है, आपको पता ही है। तो हम लोग यहाँ पर बात करेंगे पहले तो फुल सिलेबस की, PGT English की, PGT English का फुल सिलेबस, और आपके इस अपने यूट्यूब चैनल पर एकदम निशुल्क पूरा PGT English का सिलेबस कराया जाएगा। अगर आप इंग्लिश को लेकर पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं हरियाणा शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए, तो फिर आप एकदम सही जगह पे हैं। और यहाँ से मैं आपको एकदम फ्री, एकदम फ्री निःशुल्क इस यूट्यूब चैनल पर पूरे पीजीटी यानी कि फर्स्ट ग्रेड स्कूल लेक्चरर के लिए आपको तैयारी करवाऊंगा इंग्लिश की, और पूरे कंप्लीट सिलेबस को हम सिस्टमेटिक तरीके से, चाहे वो लिटरेचर हो चाहे ग्रामर हो, दोनों चीज़ों को बड़े सिस्टमेटिकली तरीके से लाइव क्लासेस या फिर रिकॉर्डेड क्लासेस के माध्यम से पूरा करेंगे। तो मैं सबसे पहले तो आपको बताना चाहूँगा कि PGT English के लिए हमारा सिलेबस क्या है। जैसा कि मैं देख पा रहा हूँ, मैंने यहाँ से साइट से इसको लिया है, आ, हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से ये PGT English का जो पेपर होगा उसके लिए मैं यहाँ पर पहले तो आपको सिलेबस बता देता हूँ कि सिलेबस क्या है। अगर आप लोग PGT English के लिए तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ पर कंप्लीट सिलेबस का डिस्कशन होगा आज की इस क्लास में, और फिर हम इसके रेगुलर क्लासेस चलाएंगे, चाहे वो लाइव क्लासेस होंगी चाहे वो रिकॉर्डेड क्लासेस होंगी, और आपके लिए एकदम फ्री होंगी। तो सबसे पहले जान लेते हैं आज की इस क्लास में कि पीजीटी के लिए जो हमारा सिलेबस है वो क्या रहने वाला है। दोस्तों सबसे पहले, सबसे पहले तो क्या रहेगा इसमें, सबसे पहला जो यूनिट मान लो या फिर हम कह दें कि, अ, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन का पार्ट है, उसमें हम लोग पढ़ेंगे पैसेज। पैसेज से रिलेटेड, पैसेज से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे, ये दो या तीन पैसेज हो सकते हैं आपके, और पैसेज से लेकर फिर एमसीक्यू टाइप के वहाँ पर आपको क्वेश्चन मिलेंगे। तो पैसेज तो आप नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ से पढ़ते ही आ रहे हैं, तो पैसेज अनसीन पैसेज होंगे ये, और अनसीन पैसेज से रिलेटेड यहाँ पर आपको क्वेश्चन मिलेंगे। पैसेज को थोड़ा सा सही कर लेते हैं, यहाँ पर पैसेज से रिलेटेड जो क्वेश्चन होंगे वो एमसीक्यू टाइप के क्वेश्चन होंगे। पूरे पेपर में ही एमसीक्यू टाइप होगा, लेकिन पैसेज ये दो या तीन पैसेज हो सकते हैं। और दूसरे हम, ये तो हुआ था रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन वाला पार्ट, ये रीडिंग वाला पार्ट है। सेकंड वाला पार्ट जो है वो राइटिंग एबिलिटी को देखा जाएगा। राइटिंग एबिलिटी में क्या होगा कि one out of two task, मतलब दो में से किसी एक ऐसे इंसिडेंट की आपको एक घटना का वर्णन करना होता है। एक तरह से एक छोटा सा एक पैराग्राफ होता है और पैराग्राफ से रिलेटेड यहाँ पर जो है, पैराग्राफ से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन होगा। पैराग्राफ से रिलेटेड जो किसी इंसिडेंट पर आधारित होगा, या यहाँ पर हम कह सकते हैं कि रिपोर्ट, रिपोर्ट राइटिंग होता है जो, ये भी आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा था। रिपोर्ट राइटिंग से रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन पूछा जाएगा। इसके अलावा यहाँ पर फॉर्मल लेटर, फॉर्मल लेटर से भी रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। फॉर्मल और इनफॉर्मल दो टाइप के लेटर होते हैं, फॉर्मल लेटर से रिलेटेड क्वेश्चन होगा। और उसके बाद मैं यहाँ पर देख पा रहा हूँ कि इसमें दे रखा है एडवर्टाइजमेंट, और यहाँ पर जो है advertisement, environment, education, gender discrimination या इकोनॉमिक डिसपेरिटी जो होता है, डिसपेरिटी, इसके ऊपर जो है आपको कोई भी नोटिस या फिर कोई एक पैराग्राफ जो है उससे रिलेटेड, पैराग्राफ से रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो यहाँ पर पूछे जाएंगे। और उसके बाद दोस्तों हम पहुँचते हैं तीसरे वाले पार्ट में। तीसरे वाले पार्ट में जो है वो ग्रामर से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। तीसरे वाले पार्ट में किससे रिलेटेड क्वेश्चन होंगे? ग्रामर से रिलेटेड क्वेश्चन होंगे। और इसमें भी बहुत ही आसान आसान से टॉपिक यहाँ पर दे रखे हैं। जैसे पहले टॉपिक की बात करें तो डिटर्मिनर्स दे रखा है। डिटर्मिनर्स, डिटर्मिनर्स अपने को पता है डिटर्मिनर्स क्या होते हैं। डिटर्मिनर्स आपने पढ़े होंगे, आर्टिकल जितने होते हैं वो भी डिटर्मिनर्स होते हैं। बाकी few, a few, the few, little, a little, the little, some, many, various, ये सब जो होते हैं डिटर्मिनर्स हैं, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो डिटर्मिनर्स भी आपको पूरा पढ़ाया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर टेंसेस से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे ग्रामर में आपसे। टेंसेस से रिलेटेड के अलावा क्लोजेस, क्लोजेस आपने पढ़े होंगे इलेवन ट्वेल्थ में, क्लोजेस और फ्रेजेस, इनसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और यहाँ पर मॉडल से रिलेटेड भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मॉडल्स आपको पता है दस मॉडल और तीन मार्जिनल वर्ब को मिलाकर टोटल तेरह मॉडल मानते हैं। एक्चुअली मॉडल तो दस ही होते हैं, लेकिन तीन मार्जिनल वर्ब को मिलाकर ये टोटल तेरह कर दिए जाते हैं। तो मॉडल्स जो कि वर्ब के मूड को बताते हैं उसकी भी बात हम यहाँ पर करेंगे। और साथ ही साथ दोस्तों ग्रामर में वॉइसेस भी पूछे जाएंगे। वॉइसेस एक्टिव पैसिव से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। डिटर्मिनर्स इन्होंने फिर छठे नंबर पर फिर लिख रखा है, बाय मिस्टेक लिखा होगा, टेंसेस वापस लिख दिया इन्होंने सातवें नंबर पर। और ट्रांसफॉर्मेशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। किससे? ट्रांसफॉर्मेशन। अब ट्रांसफॉर्मेशन क्या होता है? ट्रांसफॉर्मेशन का मतलब हिंदी में बोलते हैं इसको रूपांतरण। हिंदी में अनुवाद नहीं है, ट्रांसलेशन अलग चीज़ होता है, ट्रांसफॉर्मेशन अलग होता है।
ट्रांसफॉर्मेशन और ट्रांसलेशन में फ़र्क होता है। अपने सिलेबस में ट्रांसलेशन नहीं है। ट्रांसलेशन का अर्थ तो होता है अनुवाद करना, यहाँ पर है ट्रांसफॉर्मेशन। और ट्रांसफॉर्मेशन का अर्थ है रूपांतरण, मतलब सेंटेंस जो होता है एफिर्मेटिव से नेगेटिव बन जाए, एफिर्मेटिव से कैसा बन जाए सेंटेंस, नेगेटिव बन जाए या नेगेटिव से असर्टिव बन जाए, लेकिन सेंटेंस का अर्थ नहीं बदले, उसको ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देके समझाता हूँ। जैसे मान लो ये सेंटेंस है एफिर्मेटिव कि he is a rich man, he is a rich man, ये सेंटेंस है और ये सेंटेंस एफिर्मेटिव है। अब आपसे ये कहा जाएगा कि इसका करेक्ट नेगेटिव सेंटेंस क्या है, लेकिन ध्यान रखना है कि सेंटेंस का अर्थ नहीं बदले, उसको ट्रांसफॉर्मेशन कहा जाता है। तो मैं इसका ट्रांसफॉर्मेशन ऐसे करूंगा कि he is not a poor man, he is not a poor man, वह गरीब आदमी नहीं है। तो मैंने कुछ नहीं किया, मैंने रिच का अपोजिट लिखा है पुअर और उससे पहले लगा दिया नोट, तो ये ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। अब देख लो इस वाले सेंटेंस का और इस वाले सेंटेंस का अर्थ एक ही है। जैसे he is a rich man, वह अमीर आदमी है, he is not a poor man, वह गरीब आदमी नहीं है, तो दोनों का अर्थ एक है। चाहे सेंटेंस एफिर्मेटिव से नेगेटिव बन गया लेकिन सेंटेंस का अर्थ नहीं बदला, इसी को ट्रांसफॉर्मेशन कहते हैं। ये भी अपने सिलेबस में है। और ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर क्या क्या आता है? ट्रांसफॉर्मेशन के अंदर तीन टॉपिक आते हैं। एक तो ये ट्रांसफॉर्मेशन है ही, जहाँ पर अपन जो है एफिर्मेटिव सेंटेंस से, कौन से सेंटेंस से, एफिर्मेटिव सेंटेंस से अपन नेगेटिव सेंटेंस बना सकते हैं, या फिर वाइस वर्सा भी हो सकता है कि नेगेटिव सेंटेंस से एफिर्मेटिव पूछा जाए। और फिर दूसरा इसमें ट्रांसफॉर्मेशन में उन्होंने दे रखा है कि सिंपल सेंटेंस से कंपाउंड सेंटेंस कैसे बनाए जाएं, सिंपल सेंटेंस से कंपाउंड सेंटेंस कैसे बनाए जाएं, इसके लिए अपन को सिंथेसिस पढ़ना होता है एक टॉपिक। तो ये भी बहुत ही आसान है, सिंपल से कंपाउंड या कंपाउंड से सिंपल पूछा जाए तो भी अपन बता सकते हैं। और इसी में ये पूछा जाता है कि डायरेक्ट से इनडायरेक्ट सेंटेंस कैसे बनाया जाता है, जिसको अपन बोलते हैं नरेशन, जिसको अपन बोलते हैं रिपोर्टेड स्पीच। और इसी में पूछा जाता है कि एक्टिव सेंटेंस से पैसिव कैसे बनाया जाता है, एक्टिव से पैसिव, ये भी ट्रांसफॉर्मेशन का ही पार्ट है। तो ये सब ट्रांसफॉर्मेशन का ही पार्ट है। और ये जो ऊपर मैंने एग्जांपल दिया ना, he is a rich man, he is not a poor man, ये तो एफिर्मेटिव से नेगेटिव सेंटेंस बनाने के लिए है। बाकी एक्टिव पैसिव, डायरेक्ट इनडायरेक्ट और सिंपल से कंपाउंड, ये सारी चीज़ें मैं आपको सिखाऊंगा। बहुत ही आसान है और बहुत ही आसान और शॉर्ट ट्रिक से मैं आपको ये सारी चीज़ें बताऊंगा। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं इसमें कि और सिलेबस में हमारे क्या दे रखा है PGT English. PGT English में और भी बहुत सारी आसान सी चीज़ें दे रखी हैं, ज़्यादा मुश्किल नहीं है, तो आप टेंशन मत लें। अगर आप PGT English की तैयारी करना चाहते हैं तो निःशुल्क क्लास और बहुत ही ईजी और ईजी वे मेथ ईजी मेथड से आपको मैं सारी चीज़ें क्लियर करवाऊंगा, चाहे वो लिटरेचर का पार्ट हो चाहे वो ग्रामर का पार्ट हो।
और दोस्तों इसमें अगर आगे हम ग्रामर की बात करें तो आगे इसमें दे रखा है ऑक्सिलरीज। ऑक्सिलरीज का मतलब वर्ब्स, वर्ब से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और इसके अलावा प्रीपोजिशंस भी हैं आपके, प्रीपोजिशन से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और चाहे सुनने में आपको ये बड़े डिफिकल्ट से टॉपिक लग रहे हैं, लेकिन चुटकियों में होंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। फ्रेजल वर्ब्स और ईडियम्स से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। फ्रेजल वर्ब्स, फ्रेजल वर्ब्स से भी क्वेश्चन होंगे और ईडियम्स से भी क्वेश्चन होंगे। ये तमाम चीज़ें बहुत ही आसान है, कुछ भी नहीं है इनमें। और लेटर राइटिंग ऊपर बता ही दिया था, लेटर राइटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन होगा। लेटर राइटिंग, लेटर राइटिंग से क्वेश्चन होगा, फॉर्मल इनफॉर्मल दोनों बताऊंगा मैं आपको। ऊपर हमने बात की थी कि रिपोर्ट राइटिंग, तो रिपोर्ट राइटिंग भी जो है ऊपर भी हमने इसके बारे में बात की थी, रिपोर्ट राइटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा। बहुत ही इसी इजी तरीके से मैं आपको बताऊंगा, ये भी हमने इलेवन ट्वेल्थ में या नाइन टेंथ में पढ़ा होगा कहीं ना कहीं। और उसके बाद दोस्तों बात बारी आती है लिटरेचर की। फिर किसका? लिटरेचर। लिटरेचर जो है, ये लिटरेचर वाले पार्ट में क्या है, लिटरेचर भी ज़्यादा नहीं है, ज़्यादा लंबी चौड़ी बातें नहीं है। एक तो विलियम शेक्सपियर का वर्क पूछा गया है, विलियम शेक्सपियर, विलियम शेक्सपियर का वर्क, विलियम शेक्सपियर्स वर्क। तो इन्होंने कौन-कौन से नॉवल लिखे थे, सभी नॉवल को पढ़ेंगे, चाहे वो मैकबेथ हो, चाहे हेमलेट हो, चाहे ओथेलो हो, किंग लियर हो, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो हैं हम पढ़ेंगे, इनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं, एज you like it है, ये सारे हम पढ़ेंगे। इन्होंने कोई, ए, ड्रामास जितने लिखे थे उनसे रिलेटेड हर कैरेक्टर, हर ड्रामा की मैं आपको स्टोरी बताऊंगा, उनके कैरेक्टर्स बताऊंगा, और शिक्षक भर्ती परीक्षा में कौन-कौन से प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों का भी अपन जिक्र करेंगे। और दोस्तों लिटरेचर में सेकंड नंबर पर यह पूछा गया है कि नाइनटीन्थ और रोमांटिक पीरियड, सॉरी पहले है रोमांटिक पीरियड। रोमांटिक पीरियड के जो पोइट थे, रोमांटिक पीरियड, रोमांटिक पीरियड में जैसे था पीबी शेले, कीट्स, वर्डवर्थ, वर्ड्सवर्थ, ये जैसे पीबी शेले, पीबी शेले से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और किससे? वर्ड्सवर्थ, डेफोडिल्स, इन्होंने पोइम लिखी थी, बहुत प्रसिद्ध है। और कीट्स, इससे रिलेटेड पूछे जाएंगे। कॉलरिज, जिन्होंने मिल्टन के साथ मिलकर जो है बहुत अच्छा कार्य किया था, कॉलरिज ने मिल्टन के साथ मिलकर बहुत अच्छा काम किया था लिटरेचर में, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। साथ ही यहाँ पर nineteenth century, nineteenth century, nineteenth century और ट्वेंटीथ सेंचुरी, ये उन्नीसवीं और बीसवीं शताब्दी के जो पोइट थे उनके समय से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, चाहे वो अमेरिकन लिटरेचर हो चाहे इंग्लिश लिटरेचर हो। और इसमें, अ, ज़्यादातर रॉबर्ट फ्रॉस्ट से रिलेटेड, रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैं नाम नहीं लिख रहा इनका, हेमिंगवे हुआ या वाइटमैन हुआ या हार्थोन हुआ, एमिली डिकिंसन हुआ, बर्नार्ड शॉ हुआ, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। आर्थर मिलर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको बहुत ही ईजी वे से करवा दूंगा। और उसके बाद है दोस्तों modern English writing in English.
Modern modern English writer, modern English writers, ठीक है, इंग्लिश राइटर हैं। अब मैं इनके नाम ही बता देता हूं आपको जिनसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। भारतीय हैं ये, अनीता देसाई है, विक्रम सेठ है, निजिम एजिकिल है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाएगा। दारूवाला है, रस्किन बॉन्ड है, आर के नारायण, मुल्क मुल्क राज आनंद, खुशवंत सिंह, और इनसे रिलेटेड जो है वो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो ज़्यादा बड़ी मुश्किल चीज़ें नहीं हैं। PGT English का सिलेबस ज़्यादा मुझे तो बड़ा लगा नहीं और बहुत ही आसान सा सिलेबस है और बहुत ही आसान तरीके से हम लोग इसको कंप्लीट भी करेंगे। तो चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दे दूंगा मैं, आप उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि समय पर आपको हर क्लास का नोटिफिकेशन मिले। इसका एक शेड्यूल तैयार करके हम लोग ये क्लास शुरू करने वाले हैं जल्दी, लेकिन कमेंट करके आप बताएं कि लगभग कब से ये क्लास स्टार्ट की जाए, क्योंकि इसका नोटिफिकेशन इस भर्ती का आ चुका है। और अगर आप शिक्षक भर्ती परीक्षा में PGT English की तैयारी कर रहे हैं तो आपको तो चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेना चाहिए और यहाँ पर दी गई सारी क्लासेस को ज्वाइन कर ही लेना चाहिए, क्योंकि हर टॉपिक से के बाद हम इससे रिलेटेड जितने भी एमसीक्यू बनते हैं, जितनी शिक्षक भर्ती परीक्षाओं में प्रश्न पूछे गए हैं, सभी का उल्लेख जिक्र करेंगे। तो दोस्तों जुड़े रहिए चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए। ये क्लासेस फ्री, एकदम फ्री आपके लिए उपलब्ध होंगी। नमस्कार।